दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन और बॉलीवुड की बला की खूबसूरत करिश्मा कपूर। इन दोनों की फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे, यानी कि अजय देवगन और करिश्मा कपूर की जोड़ी में टोटल कितनी फिल्में बनी, कितनी फिल्मों में इन्होंने साथ में काम किया और कितनी हिट रही, कितनी फ्लॉप रही, और साल उन्नीस सौ चौरानवे के बाद ये दोनों एक दूसरे के साथ क्यों किसी भी फिल्म में नजर नहीं आए, बात करेंगे इसी के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि इनकी जोड़ी सबसे पहले कौन सी फिल्म में बनी थी। तो साल उन्नीस सौ बयानवे में आई थी फिल्म जिगर। तेईस अक्टूबर को रिलीज किया गया था उन्नीस सौ बयानवे में इस फिल्म को। इस फिल्म में इनकी जोड़ी पहली बार बनी थी। अजय देवगन, करिश्मा कपूर और परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था फारूक सिद्दीकी ने, म्यूजिक दिया था इस फिल्म को आनंद मिलिंद ने और बजट था मात्र इस फिल्म का दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में दस करोड़ से भी ज्यादा कलेक्शन किया था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी हिट साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में इनकी जोड़ी तीन बार बनी। सबसे पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे में नजर आए फिल्म संग्राम में। अठारह जून उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, करिश्मा कपूर और आयशा जुल्का इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था लवरेश डिसूजा ने। बजट था इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए। बात की जाए बॉक्स ऑफिस इंडिया की तो बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ सत्तर लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में चार करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में इनकी जोड़ी दूसरी बार बनी फिल्म शक्तिमान में। नौ जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, करिश्मा कपूर, मुकेश खन्ना इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था केसी बोकाडिया ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को सुरेश बोकाडिया ने। बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ सत्तर लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े पांच करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी। और ये कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में इनकी जोड़ी एक बार फिर बनी दस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई फिल्म धनवान में। अजय देवगन, करिश्मा कपूर और मनीषा कोइराला भी इस फिल्म में अहम किरदार में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था के विश्वनाथ ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए के आसपास था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर भी इस फिल्म ने दो करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी इस फिल्म ने और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ चौरानवे में एक बार फिर इस जोड़ी ने धमाल मचाया फिल्म सुहाग में।
चार नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, अक्षय कुमार, करिश्मा कपूर और नगमा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था कुक्कू कोहली ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को बलराज ईरानी ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को आनंद मिलिंद ने और मात्र तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फिल्म। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ दस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तेरह करोड़ से भी ज्यादा कलेक्शन किया था। और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो दोस्तों ये पांच फिल्में थी करिश्मा कपूर और अजय देवगन की करियर की, यानी कि सिर्फ इन पांच फिल्मों में काम किया। इसमें से दो फिल्में हिट रही, जिगर और सुहाग। बाकी तीन फिल्में जो थी वो एवरेज और फ्लॉप रही। अब उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म सुहाग के बाद इन दोनों ने कभी काम क्यों नहीं किया, अब क्यों नहीं किया इसके बारे में मैं थोड़ी जानकारी आपको दे देता हूँ। असल में ऐसा हुआ था कि अजय देवगन से प्यार करने लगी थी करिश्मा कपूर, लेकिन अजय देवगन प्यार नहीं करना चाहते थे करिश्मा कपूर से। इस वजह से जब उन्होंने करिश्मा कपूर से प्यार नहीं किया तो करिश्मा कपूर इस बात से नाराज़ हो गई। फिर उन्होंने अजय देवगन के साथ काम न करने की कसम खा ली थी। उसके बाद इसलिए दोनों एक दूसरे के साथ कभी नजर नहीं आए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.